दोस्तों, अगर कोई भी क्रेडिट कार्ड यूज़र से अगर आप पूछेंगे कि टोटल आउटस्टैंडिंग का अंडरस्टैंडिंग उसके हिसाब से क्या है तो मैक्सिमम लोग यही जवाब देगा कि भाई मैंने कार्ड लेने के बाद जितना भी मैंने खर्चा किया उसमें से जो अमाउंट मुझे अभी देना है क्रेडिट कार्ड कंपनी को, मतलब जितना अमाउंट का मैंने खर्चा किया उसमें से जितने अमाउंट का बिल देना बाकी है उसी को ही टोटल आउटस्टैंडिंग बोला जाता है। उसके अंदर नॉर्मल शॉपिंग भी हो सकता है, कोई ईएमआई में सामान लिया उसका भी हो सकता है, या फिर कोई अदर सर्विस चार्जेस वो भी हो सकते हैं। यही होता है टोटल आउटस्टैंडिंग का concept maximum credit card user के हिसाब से। लेकिन क्या यही चीज़ एप्लीकेबल होता है एक्सिस बैंक, फ्लिपकार्ट या फिर एक्सिस बैंक का कोई भी क्रेडिट कार्ड के लिए? क्योंकि दोस्तों जब भी आप एक्सिस बैंक का एप्लीकेशन ओपन करते हो वहाँ पे जो टोटल आउटस्टैंडिंग दिखाता है, क्या एक्चुअल में वो सही है या फिर गलत है? सो, अगर आपके भी मन में यही क्वेश्चन या यही दुविधा है तो वीडियो को जरूर देखिएगा। मैं हूं हसन, आप देख रहे हैं you need to know. Video में आगे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर चैनल में पहली बार आया हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस चैनल पे फाइनेंस रिलेटेड वीडियो रेगुलरली मिलते रहते हैं और वीडियो का कंटेंट अगर अच्छा लगता है तो लाइक करना मत भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। दोस्तों यहाँ पे आप स्क्रीन पे मेरा क्रेडिट कार्ड का जो एक्सिस बैंक का क्रेडिट कार्ड का जो डैशबोर्ड है यहाँ पे आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे टोटल आपका आउटस्टैंडिंग दिख रहा है thirty eight thousand three hundred thirty seven rupees and sixty one पैसा। सो दोस्तों क्या ये टोटल मेरा जो है यूजेस है अभी तक जो अमाउंट मैंने यूज़ किया और जिसका ये पेमेंट बाकी है? इसका आंसर अगर आप पूछोगे तो, तो इसका आंसर मैं दूंगा नहीं, ये टोटल यूजेस अमाउंट नहीं है। इसके अलावा भी मैंने कुछ अमाउंट जो है यूज़ किया है वो इस हिसाब में नहीं दिखा रहा है। अब सवाल ये बनता है कि मेरा एक्चुअल में आउटस्टैंडिंग फिर क्या है और बाकी का अमाउंट कितना अमाउंट और जो है आउटस्टैंडिंग है मेरा। तो दोस्तों यहाँ पे मैं बता देना चाहूँगा जो ये टोटल outstanding amount आपको दिखता है ना, ये दोस्तों सिर्फ वो अमाउंट होता है जो अमाउंट का आपने इस करंट बिलिंग साइकिल में जो नॉर्मल शॉपिंग या फिर खर्चा किया है, प्लस अगर आपका कोई ईएमआई चल रहा है तो उसका जो ईएमआई अमाउंट है उसको कैलकुलेट किया जाता है। एग्जाम्पल के लिए मान के चलिए कि आपका कार्ड का लिमिट है चालीस हज़ार रुपये, ठीक है, उसमें से आपने दस हज़ार रुपये का एक मोबाइल ईएमआई में लिया, छः बार ईएमआई में लिया, मतलब सिक्स ईएमआई में लिया और हर बार का ईएमआई आपका दो हज़ार पड़ेगा, मतलब इंक्लूडिंग मैं इंटरेस्ट बता रहा हूँ, लेकिन मोबाइल का दाम है दस हज़ार, क्योंकि छः महीने में आप ले रहे हो तो दो हज़ार रुपये इंटरेस्ट लगेगा, तो टोटल कुल मिला के आपको दो हज़ार का ईएमआई बैठ रहा है छः महीने के लिए, ठीक है। और साथ ही साथ आपने चार हज़ार रुपये का जो है शॉपिंग भी किया, तो टोटल आपने यहाँ पे टोटल कितना आपने शॉपिंग किया, चार हज़ार रुपये का अलग से शॉपिंग प्लस दस हज़ार रुपये का मोबाइल, ठीक है। तो यहाँ पे आपने टोटल जो है खर्चा किया आपने चौदह हज़ार रुपये और प्लस दो हज़ार का आपका इंटरेस्ट लगेगा, तो कुल मिला के आपको बैठता है सोलह हज़ार रुपये। तो आपका टोटल आउटस्टैंडिंग यहाँ पे सोलह हज़ार दिखाना चाहिए था, लेकिन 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 आपको यहाँ पे एक्सिस बैंक का जो फीचर है उसके हिसाब से आपको आउटस्टैंडिंग दिखाएगा छः हज़ार रुपये। अभी आप बोलोगे कि भाई छः हज़ार क्यों? तो उसका रीज़न ये है दोस्तों, छः हज़ार रुपये इसलिए क्योंकि दो हज़ार रुपये का मैंने आपको बताया कि ई एम आई पड़ेगा पर महीने, तो वो दो हज़ार प्लस आपने चार हज़ार रुपये जो खर्चा किया वो दिखेगा। जो बाकी का जो आपका अमाउंट है, जो पाँच ई एम आई का बाकी है दस हज़ार रुपये, वो आपका यहाँ पे टोटल आउटस्टैंडिंग पे नहीं दिखाएगा। एग्जाम्पल के लिए देखिए यहाँ पे मेरा जो है कार्ड में यहाँ पे देखिए थर्टी एट थाउजेंड के आसपास जो है मेरा टोटल आउटस्टैंडिंग दिख रहा है। लेकिन अगर मेरा क्रेडिट कार्ड का जो लिमिट की अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे दिख रहा है आपको सिक्सटी फाइव थाउजेंड का है। तो सिक्सटी फाइव थाउजेंड अगर मेरा क्रेडिट कार्ड का लिमिट है और थर्टी एट थाउजेंड का अगर मेरा टोटल आउटस्टैंडिंग है, तो उसी हिसाब से यहाँ पे लगभग लगभग सत्ताईस हज़ार का अवेलेबल लिमिट दिखाना चाहिए था। लेकिन आपको यहाँ पे देखिए अवेलेबल लिमिट दिखा रहा है तेरह हज़ार छः सौ तिरसठ का। तो जो बाकी का जो अमाउंट है ना, जो डिफरेंस अमाउंट है, मतलब थर्टी एट थाउजेंड से आप तेरह हज़ार को माइनस कर दीजिए, तो कुल मिला के आपको जो है कुछ पच्चीस हज़ार के आसपास का जो अमाउंट है वो मेरे मेरा ई एम आई अमाउंट है, जो कि यहाँ पे टोटल आउटस्टैंडिंग में नहीं दिखा रहा है। मतलब वो E M I amount principal amount है, वो यहाँ पे नहीं दिखाएगा, अलग से वो एक, एक अकाउंट में रहेगा जो कि यहाँ पे शो नहीं कर रहा है। तो अगर आपको भी ऐसे ही पता करना है कि आपका टोटल आउटस्टैंडिंग कितना है, तो आप एक सिंपल एक काम कर दीजिए, आपका जो क्रेडिट लिमिट है उस क्रेडिट लिमिट को अवेलेबल जो लिमिट है उससे माइनस कर दीजिए। तो मेरे यहाँ पे देखिए, मेरे यहाँ पे सिक्सटी फाइव थाउजेंड का टोटल क्रेडिट कार्ड लिमिट है, तो यहाँ पे अवेलेबल जो लिमिट दिख रहा है आपको तेरह हज़ार छः सौ, तो लगभग लगभग मेरा फिफ्टी टू थाउजेंड का टोटल आउटस्टैंडिंग है। तो इस तरीके से आपको टोटल आउटस्टैंडिंग कैलकुलेट करना होता है एक्सिस बैंक में। आशा करता हूँ आपको ये समझ आ चुका होगा। फिर भी कुछ क्वेश्चन है, डाउट है, तो आप मुझसे वीडियो में पूछ सकते हो कमेंट सेक्शन में। अगले वीडियो में तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।